Everyone, I welcome you all at Pathfinder platform. Pathfinder platform में आपका स्वागत है। Very very good morning to everyone. So आज के हम इस news analysis के अंदर 8 जुलाई 2023 की news analysis करेंगे और जिसके अंदर हम Indian Express newspapers के अंदर पढ़ रहे हैं। देखिए, Indian Express newspaper is very very important for the prelims and the mains examination और ये एनालिसिस सिर्फ उन स्टूडेंट्स के हैं जो कि UPSC CSE की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फॉर your kind information, इस एनालिसिस के कुछ फीचर्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। पहला फीचर ये है कि प्रिसाइज कवरेज इसके अंदर UPSC CSE सिलेबस का करा जाता है। मैं बताता हूँ कौन से सिलेबस का किस पार्ट के अंदर आ, से टॉपिक आया है और किस तरह से आपको उसको अटेम्प्ट करना है। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है कि मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें इसके अंदर बताया जाता है, right. Kindly let me know that I am audible और not. Just give me thumbs up if I am audible so that we can start the class. Okay fine. Second important thing जो आप इसके अंदर देख सकते हैं, second important thing is this one कि सेपरेट स्ट्रेटेजी हम बनाते हैं प्रीलिम्स और मेंस टॉपिक्स के लिए। That is also very very important. Daily question दिया जाता है आपके लिए प्रैक्टिस के लिए, कभी मेंस का क्वेश्चन दिया जाता है, कभी प्रीलिम्स का क्वेश्चन दिया जाता है और नोट्स प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी भी यहाँ पर बनाई जाती है, राइट। तो ये सारे फीचर्स हैं इसके अंदर। मैं आपसे एक गुजारिश करूंगा कि आप जब भी इस क्लास को देखें तो प्लीज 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 आप एक नोटबुक लेकर बैठे अपनी, ठीक है, जिसके अंदर टॉपिक वाइज आपको नोट्स बनाना है। कैसे बनाना है I will let you know, है ना। नोट्स मेकिंग स्ट्रेटेजी में हम इसके अंदर बताते हैं, जैसे जैसे पढ़ेंगे वैसे वैसे आपको समझाता जाएंगे, right. Before start also I want to let you know that Pathfinder आपके लिए एक उड़ान बैच लाया UPSC CSE preparation के लिए, जिसके अंदर आप लाइव क्लासेस 900 प्लस आवर्स की लाइव क्लासेस ले सकते हैं। मेंस प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। लाइव answer writing प्रोग्राम है, ठीक है, comprehensive coverage of syllabus there, free mains mentorship and interview guidance program is there, toppers classes and mentoring is also there और well planned schedule will be provided to you, ठीक है। ये सब चीजें आपको सिर्फ और सिर्फ 7999 रुपीज के अंदर मिल जाएंगी, ठीक है। ध्यान रखिए, जब भी आप ये सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो लाइव डीवी कोड यूज करें। लाइव डीवी कोड यूज करने के मल्टीपल बेनिफिट है। एक तो ये कि मैं आपको पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड करूंगा, प्लस ये सारे फीचर्स आपको मिलेंगे, प्लस आपकी फीस जो होगी वो रिड्यूस हो जाएगी। तो भूले ना, लाइव डीवी कोड यूज करना ना भूलें, राइट। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं ज्योग्राफी ऑप्शनल भी आप ले सकते हैं। उड़ान बैच के साथ साथ ये कॉम्बो सब्सक्रिप्शन है जिसके अंदर 14,999 रुपीज के अंदर आपको ये सारे फीचर्स यहाँ पर मिल जाएंगे, राइट। इसके साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं एक समुद्र मंथन नाम का टेस्ट भी हम कंडक्ट करा रहे हैं। 10:30 AM पर ये होगा जुलाई 9 को। 50 MCQs पूछे जाएंगे 60 मिनट्स के लिए। आपको मोटिवेट रखने के लिए यहाँ पर बहुत सारे प्राइसेस भी रखे गए हैं। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, सिर्फ लाइव डीवी कोड आपको यूज करना है इसके अंदर, बाकी सब कुछ इसके अंदर फ्री आपको मिल जाएगा, राइट। इसी तरह से आप देख सकते हैं ज्योग्राफी ऑप्शनल अगर अलग से लेना चाहते हैं तो 7,999 रुपीज़ के अंदर ये ले सकते हैं। फर्स्ट अगस्त से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। इसी के साथ साथ pathfinder आपके लिए pathfinder बोध बैच लेकर आया है, जिसका मतलब ये है कि हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स जो है उनको वो सारे फीचर्स मिलेंगे जो कि उड़ान बैच के अंदर हम प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट। यहाँ पर भी आपको जो कोड यूज करना है वो लाइव डीवी कोड यूज करना है। ये हमारी टीम है जो डिफरेंट डिफरेंट इनोवेटिव मैनर के अंदर आपको टीचिंग प्रोवाइड कर रही है, राइट। चलिए, तो आज का जो क्वेश्चन है वो ये है एक नेगलेरिया फॉलरी नाम का एक अमीबा है, राइट, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, और ये तीन ऑप्शंस के अंदर दे रखे हैं। अभी हम इसका पढ़ेंगे इसको, तब आपको ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा और इसका आंसर आपको अटेम्प्ट करना है और कमेंट सेक्शन के अंदर लिख देना है जब वीडियो एंड होता है तो, राइट। चलिए तो पहली न्यूज़ पढ़ते हैं अपन, don't install insult constitutional functionaries like PM, ऐसा कोर्ट ने कहा है। अब देखिए क्या केस है ये पूरा अपन समझेंगे और कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा है, किसको कहा है, ये अपन इसके अंदर समझेंगे, राइट। आज देखिए आजकल ऐसा क्रिटिसिज्म जो होता है ना वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं होता है बच्चों, ठीक है। आप जैसे प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री को आपने गाली बक दी, राइट, अब्यूसिव वर्ड यूज कर लिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर जो केस है उसके अंदर ऐसा है कि एक स्कूल के अंदर ड्रामा हो रहा था, ठीक है, स्कूल के अंदर ड्रामा हो रहा था, उस, उसमें N T C A N R C का ड्रामा हो रहा था, राइट, स्कूल के अंदर। और वहां पर ऐसे बोल रहा था, बोला गया कि एक बच्ची ने अपनी माँ से पूछा, ऐसे ड्रामे के अंदर ये स्क्रिप्ट है कि अगर मान लीजिए पीएम मोदी आते हैं और मेरे को कहते हैं कि अपने कागज़ दिखाओ तो मैं क्या करूँगी, तो फिर उसकी माँ बोलती है उसको उठाकर चप्पल से मारना दो, राइट। तो ऐसी जो लैंग्वेज यूज कर रही है स्कूल के अंदर बच्चों के सामने, बच्चों के अंदर इनकलकेशन ऑफ वैल्यू सिस्टम भी यहाँ पर आ रहा है। तो एथिक्स के डायमेंशन में भी आप इसके अंदर यूज कर सकते हैं कि school is a very very important agent for the socialization. Socialization का बहुत इंपॉर्टेंट एजेंट होता है स्कूल, और उसके अंदर अगर इस तरह की चीजें होती हैं कि आप कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर जो हैं आपके, ठीक है, उसको चप्पल से मारना, राइट, इस तरह की हरकत जो होती है स्कूल के अंदर, तो that will create a very very nuisance in the society. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसके खिलाफ एक्शन लिया गया था, ठीक है, और एक्शन लेने के साथ साथ इसके अंदर क्या कर दिया गया था, एक एफआईआर लॉन्च कर दी गई थी, पर एफआईआर तो क्वैश कर दी गई इसके कर्नाटका हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है, बट इसके ऊपर कुछ चीजें बोली गई हैं, टिप्पणी करी गई है, that is very very important, that you can write in the examination, mains examination के अंदर एग्जाम्पल की तरह आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इशू समझ में आ गया है ना। तो यहाँ पर देखिए police filed case in January 26 2020 का केस है। आफ्टर फेसबुक के ऊपर एक वीडियो आया था जनवरी 21 के अंदर, जिसमें लिखा गया था कि फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चे हैं। आप देखिए, देखकर सोचिए कि एक स्कूल है जिसके अंदर फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को किस तरह की लैंग्वेज यूज करी जा रही है उनके सामने। Student of Shaheen school who stage a play with an anti CAA theme abusing prime minister Narendra Modi in their dialogues, ठीक है। कैसे अब्यूज करा मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि प्रधानमंत्री को चप्पल से मारेंगे, राइट, इस तरह की लैंग्वेजेस के अंदर यूज करी गई है। तो देखिए, तो जो इनके ऊपर चार्ज लगाया गया एफआईआर के अंदर वो सिडिशन चार्ज था। तो कोर्ट ने कहा कि भाई देखिए सिडिशन चार्ज के अंदर तो नहीं आता है, बिकॉज सिडिशन चार्ज के अंदर एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है कि अगर वायलेंस इंसाइट हुई है या फिर किसी को कहा है कि आप विद्रोह कर दो, वायलेंस कर दो, ऐसा कुछ नहीं कहा गया है बच्चों के द्वारा, ठीक है, जो ड्रामा हुआ है उसके अंदर, उसके अंदर ऐसा कुछ नहीं कहा गया है, इसलिए सिडिशन चार्ज वाली एफआईआर तो क्वैश कर दी है सुप्रीम हाई कोर्ट ने, कर्नाटका हाई कोर्ट ने, बट इसके ऊपर कुछ टिप्पणी करी है, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चलिए, in an order question the sedition proceedings against the officials of the Shaheen schools in the Bidar, Bidar, the Karnataka High Court has noted that it was undesirable for constitutional officials such as the Prime Minister to be insulted. Prime Minister जैसे ऑफिस को तुम इंसल्ट कर रहे हो, that is not good, है ना, और ये अनडिजायरेबल है, इस तरह से बोला है। And suggested that school dramas ought to focus on the topics promoting academics instead of the current political climate. तो भाई स्कूल में आप किस लिए आए, स्कूल के अंदर किस लिए आए? आप पढ़ने के लिए आए, आप वैल्यू सिस्टम इनकलकेट करने के लिए आए, आप बहुत अच्छे एक जो है समाज के नागरिक बनने के लिए आए। और अगर आप इस तरह की पॉलिटिकल क्लाइमेट उसके अंदर क्रिएट करेंगे तो दैट इज नॉट करेक्ट, है ना। तो ये आपको इसके अंदर लिखना है एग्जाम के अंदर, ठीक है। देखिए अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है school as a agent of socialisation, बताओ आप इस पे कैसे लिखोगे तुम, तो उसमें ये एग्जाम्पल यूज कर सकते हो ना करंट का, जैसे कर्नाटका के एक स्कूल के अंदर इस तरह का इंसिडेंट हुआ तो स्कूल को इस तरह की चीजें नहीं करनी चाहिए, ऐसा आप लिख सकते हो। पर तभी लिख पाओगे जब आपको ये हाईलाइटेड फॉर्म के अंदर तुम्हारे दिमाग के अंदर ये फिट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसमें एक ये भी केस हुआ था कि ये देखिए पुलिस ऑफिसर जो है छोटे छोटे बच्चों से, फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों से क्वेश्चनिंग कर रहे थे, तो उसका अपोज हुआ था कि भाई क्वेश्चनिंग बच्चों से क्यों की जा रही है इस तरह से, और बच्चों की क्या गलती है इसके अंदर, ये हुआ था बीच के अंदर केसेस के अंदर, ठीक है। देखिए court also said that the utterance insulting the PM including those saying that the they should hit, he should be hit with the footwear, मतलब चप्पलों से उसको मारेंगे, इस तरह से बोला गया प्राइम मिनिस्टर के लिए, वो डेरोगेटरी एंड इररेस्पॉन्सिबल, ये डेरोगेटरी और इररेस्पॉन्सिबल है, as well constructive criticism was acceptable. देखिए कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म एक्सेप्टेबल है डेमोक्रेसी के अंदर, पर किसी को आप कैसे क्रिटिसाइज कर रहे हैं, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर को कैसे आपने क्रिटिसाइज करा। प्लस आपने देखा दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आपने देखी कि ये कहां पर हो रहा है, स्कूल के अंदर हो रहा है। School is a agency of what, formal agency school, जिसके अंदर आपकी वैल्यू सिस्टम इनकलकेट कर रहे हैं, पर आप कर क्या रहे हैं, इस तरह से आपको उसको देखना होगा इस केस को, है ना। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है कि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है। मैं इस कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म के बारे में बता देता हूँ because this word you have to use in the examination. जो एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से है वो ही हम इसके अंदर पढ़ रहे हैं, and that is very very important. देखो मान लीजिए गवर्नमेंट ने कोई पॉलिसी बनाई, गवर्नमेंट इज फॉर्मुलेटिंग, कुछ पॉलिसी बना रही है गवर्नमेंट, ठीक है। मैं एक नागरिक हूँ, मैंने कहा सर गवर्नमेंट आपने ये ना पॉलिसी के अंदर ये फ्लॉज है आपकी पॉलिसी के अंदर, है ना। गवर्नमेंट ने कहा अच्छा ये फ्लॉज है, चलो हम देखते हैं, और इस फ्लॉज को देखा और कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करा मैंने एक, इस फ्लॉज को देखा और गवर्नमेंट ने रिफॉर्म्स कर लिए, तो that is what, that is a constructive criticism. पर मैं गवर्नमेंट को गाली बकने लग जाऊं कि भैया देखो गवर्नमेंट तुम तो ऐसे कर रहे हो, ये सब चीजें कर रहे हो, है ना, ये कर रहे हो, और मतलब इस तरह से रिफॉर्म के लिए क्रिटिसिज्म ना करके क्रिटिसिज्म के लिए क्रिटिसिज्म कर रहा हूं, तो that is not known as constructive criticism. वो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं है। देखिए क्रिटिसिज्म करने का भी डेमोक्रेसी में एक तरीका होता है, उस तरीका को आपको आना चाहिए। अगर वैसे आप क्रिटिसिज्म नहीं करते हैं तो that is liable to get punished, ठीक है।
तो I hope this is clear to everyone. Constructive criticism ये वर्ड आप याद रखना, ठीक है। डिसेंट का अधिकार होता है, ये आप याद रखना। डेमोक्रेसी के अंदर डिसेंट का मतलब कि आप अपोज कर सकते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज को, पर इस तरह से नहीं कर सकते हैं। ये आप एग्जाम्पल की तरह यूज करें कि देखिए डेमोक्रेसी के अंदर ये तो है डिसेंट का अधिकार है, पर इस तरह से डिसेंट करें दैट इज नॉट राइट, और इस तरह से किस प्लेटफॉर्म पे कर रहे हैं that is also you have to understand, ठीक है। The school management had petition the court quash an FIR by local activist activist Nilesh Rakshal. इन्होंने क्या करा था, इन्होंने ये एफआईआर इसके अंदर लॉन्च करी गई थी और जो केस इसके ऊपर हुआ था वो हुआ था सिडिशन का। अब सिडिशन के चार्ज के अंदर आप ये देखिए कोर्ट ने कहा कि भाई हम ये एफआईआर को तो क्वैश कर रहे हैं। क्यों क्वैश कर रहे हैं? बिकॉज सिडिशन का जो चार्ज है ना ये इस पे लगता नहीं। क्यों नहीं लगता है? बिकॉज सिडिशन के चार्ज के अंदर ऐसा होता है कि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कि आप क्या कर रहे हैं, आप इंसाइट कर रहे हैं पीपल को to restore to the violence. ये वाला कंपोनेंट इसके अंदर ऐड होना चाहिए, बट इस ड्रामा के अंदर कहीं पे भी चिल्ड्रंस ने इस तरह से नहीं कहा, ठीक है। Enacted play drama through the manner childrens of the school criticizing the various enactment of the government and if such enactments are not enforced the Muslim may have to leave the country. इस तरह से इसके अंदर यहाँ पर बोला गया है, बट इसके अंदर कहीं पे भी वायलेंस क्रिएट नहीं करा गया है, कहीं पे भी पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की बात नहीं कही गई है इस ड्रामा के अंदर। इसलिए सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट के हिसाब से हमको इसके ऊपर सिडिशन चार्ज हम नहीं लगा सकते। देखिए अभी क्या है, सिडिशन चार्ज के बारे में समझो। सिडिशन चार्ज के बारे में क्या है कि गवर्नमेंट है ना बीच में बहुत ज्यादा सिडिशन चार्जेस यूज करने लग गई थी। हर किसी के ऊपर सिडिशन लगाना दैट इज नॉट राइट। भाई मैं अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कर रहा हूँ तो भी मेरे ऊपर सिडिशन चार्ज लगा दिया, राजद्रोह का चार्ज लगा दिया, तो दैट इज नॉट राइट, है ना, ये समझ रहे। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक अपना प्रेसिडेंट दिया, सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया, उसके अंदर ये बोला गया कि देखो सिडिशन चार्ज तुम तभी लगाओ जब कहीं वायलेंस के लिए बोला हो, है ना, कि वायलेंस के लिए बोल रहे हैं कि भाई देखो वायलेंस करो जाके, उखाड़ फेंको गवर्नमेंट को, सिंहासन खाली कर दो, ठीक है, इस तरह से है तभी जाकर सिडिशन चार्ज लगाओ, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। तो इसी को रेफरेंस में लेकर हाई कोर्ट ने कहा देखिए हम सिडिशन चार्ज तो लगा नहीं सकते बिकॉज इसके अंदर ये है, right. Further, the children were made to utter words abusing the honorable uh, Prime Minister of the country. The play drama was enacted within the school premises. This is important. देखो कहाँ पर हो रहा है, कोई पॉलिटिकल पार्टी थोड़ी ना थी वो। There are no words uttered by the children inciting people to resort to the violence or to create public disorder. पर बच्चों ने कोई ऐसा ड्रामा के अंदर कोई ऐसी स्क्रिप्ट नहीं थी जिसके अंदर वायलेंस या फिर पब्लिक डिसऑर्डर के लिए कहें। अब देखो this is very very important, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोली गई है जो आपको लिखनी है एग्जाम के अंदर। देखो स्कूल का मतलब क्या होता है, school is suppose to impart education and encourage learning among the young minds. Dramatizing of the topics which are appealing and creative in the developing child's interest in academics is preferable. भाई ऐसे टॉपिक लो जिसके अंदर चाइल्ड का एकेडमिक डेवलपमेंट हो, ठीक है, ये सब चीजें हो, and hovering over the current political issues imprint of the corrupt young minds, ठीक है। या फिर ऐसे अगर मान लीजिए ऐसे करंट पॉलिटिकल इश्यूज लोगे जिससे कि यंग माइंड्स करप्ट हो जाएंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। They should be fed with the knowledge, technology etcetera which benefits them in their upcoming curriculum of the academic period. तो इस तरह से ड्रामा होना चाहिए जिससे कि उनके अंदर साइंटिफिक डेवलपमेंट हो, उनके अंदर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो, उनको नॉलेज मिले। स्कूल का ये काम होना चाहिए, राइट। इस तरह से इसके अंदर बोला।
Observing that the play had not been known to the public at the large, है ना। अब ऐसे ही ये भी बोला उन्होंने, देखिए प्ले जो था वो लार्ज पब्लिक तक नहीं पहुंचा जब तक कि फेसबुक अकाउंट से इसको ट्वीट नहीं करा गया, फेसबुक अकाउंट से इसको पोस्ट नहीं करा गया, राइट। तो इसका मतलब यह है कि ये ऐसा कोई इंटेंशनल नहीं था कि क्रिएटिंग पब्लिक डिसऑर्डर, इस तरह से इसके अंदर बोला गया। तो इसलिए सेक्शन 124 ए जो है उसके ऊपर नहीं लग सकता, in the absence of essential ingredients is impermissible. वो 124 ए जो है राजद्रोह का कानून, सिडिशन चार्ज इसके ऊपर नहीं लग सकता, इस तरह से इसके अंदर बोला गया है, right. I hope this is clear, यहां तक सबको क्लियर है। तो ये पहला जो है उसको कहाँ यूज करना है अपन को समझ में आ गया ना, that is very very important. कल हमने एक चीज पढ़ी इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी, मतलब समझ गए इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी का मैंने समझाया था कल आपको। इसका मतलब ये होता है कि हम रुपी को इंटरनेशनलाइज करें। तो आरबीआई की एक सब कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी कि देखो भारत बहुत अच्छी प्रगति कर रहा है और अभी ऐसा माहौल बना हुआ है कि सब डॉलर के अगेंस्ट में भी है, तो this is the right time, opportune time कि हमें क्या करना चाहिए, रुपीज को इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपीज करना चाहिए, मतलब रुपीज को ज्यादा से ज्यादा हम यूज करें, ये हमको करना चाहिए। इसके ऊपर एक एडिटोरियल अभी आया है द रुपी चैलेंज, वो कि वो बातें इसके अंदर लिखी हैं, पर फिर भी मैं इसको इसलिए पढ़ा रहा हूँ जिससे कि आपको वापस से वो चीजें रिवाइज हो जाएं, ठीक है। पर आप ये देखें कि हमने जो पढ़ा था वो कितना डिटेल के अंदर पढ़ा था कि अब आप कोई भी एडिटोरियल आता है तो उसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो देखो इंटर डिपार्टमेंटल ग्रुप जो है, जो आरबीआई के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट करा गया, उसने ये कहा था कि इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ इंडियन रुपीज करना चाहिए हमें इस टाइम पर, ये time, this time is right. क्यों? रशिया यूक्रेन का वार हुआ है और रशिया यूक्रेन वार के बाद यूएसए ने बहुत भयंकर तरीके से रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए। मतलब यूएसए सैंक्शंस क्यों लगा पा रहा है? यूएसए सैंक्शंस लिए लगा पा रहा है बिकॉज यूएसए की करेंसी जो है dollar, that is very very prominent in the market, ठीक है। वो इंटरनेशनलाइज करेंसी है, वो हार्ड करेंसी है, सब उसको ही यूज करते हैं। तो अगर यूएस सैंक्शंस लगा देता है कि भाई मेरी करेंसी को रशिया के लिए यूज नहीं करोगे तो फिर क्या हो जाएगा, रशिया के ऊपर सैंक्शंस लग जाएंगे। तो यहाँ पर पूरा वर्ल्ड घबराया हुआ है, कल को मेरी यूएसए से लड़ाई हो जाए, वर्ल्ड सोच रहा है, वर्ल्ड की कंट्री सोच रही है, तो ये हमारे ऊपर भी सैंक्शंस लगा देंगे, क्योंकि इनके पास तो भाई डॉलर है, हार्ड करेंसी है, है ना। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें यूएसए की इस करेंसी के अल्टरनेट में कोई और करेंसी निकालनी चाहिए। अब कौन सी निकाले, चाइना की करेंसी, चाइना का खुद का ही नहीं पता है, कभी क्या करता है करेंसी को डिवैल्यू कर देता है, ठीक है, बहुत ज्यादा डिवैल्यू कर देता है जिससे इसका एक्सपोर्ट बढ़ जाए, इस तरह की हरकतें करता रहता है। तो अब यहां पर ऐसा बोला गया है कि देखिए अभी वर्ल्ड के अंदर सारी इकोनॉमीज जो है वो डाउन चल रही थी, सब में इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा आ रही है, इंडिया की इन्फ्लेशन कंट्रोल है, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स इंडिया के कंट्रोल है, प्लस अगर हम देखें तो इंडिया एक ब्राइट स्पॉट पे है, इंडिया की जीडीपी भी ग्रो कर रही है, सेवन पॉइंट टू परसेंट तक जीडीपी ग्रो कर रही है। तो हम ये समझ रहे हैं कि भाई ये राइट टाइम है कि हमको अपने रुपी को पुश करना चाहिए, क्योंकि अभी वर्ल्ड के अंदर इंडिया के रेस्पेक्ट में कॉन्फिडेंस है। समझ में आ रहा है ये बात? तो यहाँ पर देखिए the report comes against the backdrop of Russia Ukraine war, the subsequent imposition of the sanctions and the weaponization of the financial system which has led to the apprehension over the excessive reliance on the dollar. कि डॉलर के ऊपर एक्सेसिव रिलायंस के कारण क्या है, डॉलर को एक तरह से क्या कर रहा है, वेपन की तरह यूज करा है यूएसए ने, ठीक है, सैंक्शंस लगा के बार बार में, है ना। तो वर्ल्ड जो है उससे क्या है, उससे डरा हुआ है। तो वर्ल्ड नीड्स डाइवर्सिफिकेशन। डाइवर्सिफिकेशन मतलब डॉलर ही एकमात्र करेंसी नहीं होनी चाहिए, सब और भी करेंसी होनी चाहिए। तो रुपी का भी क्या है, अभी यहाँ पर प्लेटफॉर्म बना हुआ है। तो आप देखिए, for an economy like India the advantage from the greater usage of इस currency is international transactions are manifold. कि हमारे यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन जो होते हैं वो बहुत सारे इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन होते हैं। For one it bring down the exchange rate. अब देखो, अब यहाँ पर क्या है कि इसके कारण अगर इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ करेंसी हो जाए तो हमारे मजे ही मजे हो जाए। कैसे हो जाए? पहले तो एक्सचेंज रेट का रिस्क जो रहता है, ठीक है, एक्सपोर्टर और इंपोर्टर्स को, वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। कैसे कि मान लीजिए आपको कुछ खरीदना है बाहर से, ठीक है, यहाँ से आपको कुछ खरीदना है, जैसे मैंने आपको बताया था सऊदी अरेबिया है, उससे आपको तेल खरीदना है साहब, है ना, सऊदी अरेबिया से तेल खरीदना, तुम गए उसके पास और यहाँ पे चल रहा था one dollar equals to sixty rupees, है ना, ये चल रहा है one dollar equals to sixty rupees, तो तुमने दस डॉलर का तेल खरीद लिया, दस डॉलर का तेल खरीद लिया तो मतलब तुमको कितने रुपए देने पड़ गए, छह सौ रुपए देने पड़ गए, ठीक है, है ना, दस डॉलर का तेल। एकदम से क्या हुआ कि इस, ये है ना, ये फ्लक्चुएशन हो गया, one dollar equals to one twenty हो गया। तो आप देखिए, अब आपको अगर दस डॉलर का ये खरीदना है, तेल खरीदना है, तो आपको आपको बारह सौ रुपए दे जाने पड़ेंगे। तो आप देख रहे हैं जब भी फ्लक्चुएशन होता है ना, है ना, इसके कारण क्या होता है, इसके कारण आप देखेंगे कि मार्केट के अंदर हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट इफेक्ट होता है। पर अगर हमारी रुपीज इंटरनेशनलाइजेशन हो जाए, मतलब सऊदी अरेबिया से बोले अरे भाई डॉलर में काहे लेना, तुम तो अपना रुपी दो यार, तुम्हारा रुपी इंटरनेशनल करेंसी है, तुम तो रुपी दो अपना। तो हम अगर रुपी दे तो हमको यहाँ पर भी छह सौ रुपये देना पड़ेंगे और यहाँ पर भी छह सौ रुपये देने पड़ेंगे। I hope you are getting this one. तो यहाँ पर डॉलर के कारण, क्योंकि डॉलर का प्राइस बढ़ गया था, ठीक है, इसके कारण हमको बारह सौ रुपए देने पड़ रहे थे, पर अगर रुपी के अंदर ट्रेड होता तो वो छह सौ रुपए का ही देना पड़ता। तो हमारा रिस्क जो है ना, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का रिस्क, वो खत्म हो जाएगा। एक रीजन तो ये है। दूसरी क्या है, it also reduces the need to maintain a forex. कि हम हमेशा कहते हैं कि हमारा फॉरेक्स इतना हो गया है, अब इतना कम हो गया, अब इतना ज्यादा हो गया है। क्यों? क्योंकि हमको जो भी चीज खरीदनी होती है वो डॉलर से खरीदनी पड़ती है, तो हमको एक मेंटेन करके रखना पड़ता है अपना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। बट अगर मान लीजिए हमारा रुपी ही इंटरनेशनल करेंसी बन गया है तो हमको रिजर्व रखना ही नहीं पड़ेगा, फॉरेक्स रिजर्व की क्या जरूरत है, जब हमारा तो जो है, जब हमारा ही रुपी जो होगा वो इतना स्ट्रांग बन गया, जब सही है कोतवाल है तो डर काहेगा, ठीक है, तो हमारा रुपी जो है इतना स्ट्रांग बन गया तो हम डॉलर की तरफ क्यों जाएंगे, फिर हमको फॉरेक्स रखने की कोई जरूरत भी नहीं है। तो यहाँ पर ये पॉइंट्स आपको याद रखना है कि हमारा अब ये क्वेश्चन कैसे आएगा, इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपीज हो जाता है तो उसका क्या बेनिफिट होता है, पांच पॉइंट लिखो आप उसके अंदर। तो पहला पॉइंट ये लिखना, मैनेजमेंट जो है एक्सचेंज रेट रिस्क जो होगी ना वो ब्रिंग डाउन हो जाएगी, और हमारे एक्सपोर्टर और इंपोर्टर के लिए, जिसमें हम घबराए डोलते हैं ना, अरे यार डॉलर स्ट्रॉन्ग ना हो जाए, अरे यार डॉलर वीक ना हो जाए, वो सब चीजें हमारे यहाँ पर खत्म हो जाएगी। दूसरा आप लिखेंगे कि एक्सटर्नल वल्नरेबिलिटीज जो होंगी, ठीक है, उसको मैनेज कर पाएंगे, बिकॉज हमें फॉरेक्स जो है वो मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तीसरा आप लिखेंगे rupees has detailed several measures required to the boost. अच्छा, अब इसके अंदर क्या-क्या चीजें हों जिससे कि रुपी का इंटरनेशनलाइजेशन हो, तो उसके अंदर मैंने आपको बताया था कुछ शॉर्ट टर्म मेजर्स हैं और कुछ लॉन्ग टर्म मेजर्स हैं। शॉर्ट टर्म मेजर्स मतलब कोई भी मेरे से अगर मान लीजिए डील कर रहा है, कोई मेरे से कुछ खरीद रहा है, तो मैं कहूँ यार मैं तुमको डॉलर नहीं दूंगा, देख भाई रुपी में लेना है तो बता, ठीक है। वो बोलेगा नहीं नहीं साहब तेरे से रुपी में नहीं लेना, मेरे को तो डॉलर लेना। फिर मैं दूसरे के पास जाऊंगा, भाई उसी प्रोडक्ट के लिए यार रुपीज़ में ले ले, है ना। तो जो रुपीज़ में लेगा उससे फिर मैं करने लग जाऊंगा। That is known as internationalization of the rupees, कि आप क्या कर रहे हैं, रुपी को ज्यादा से ज्यादा मार्केट के अंदर फ्लोट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो कि इसमें लिख रखा है putting in the place uniform approach for dealing with the trade requirement for invoicing, settlements, payments in the rupee and local currencies, ठीक है। ये करें हम ज्यादा से ज्यादा। In incentivizing exporter to use the Indian currency for the trade settlement, incentivize करें एक्सपोर्टर्स को कि आप ट्रेड सेटलमेंट के रूपी करेंसी को यूज करें, और integrating payment system to provide seamless cross border transaction. ये सब चीजें अगर हम करेंगे तो फिर हमारा रुपीस का इंटरनेशनलाइजेशन, मतलब what are the, what is the internationalization, ये है इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपीज, है ना। तो मोर मीडियम टर्म मेजर्स जैसे कि टैक्स रिजीम्स जो हैं उसको सिंक्रोनाइज करें, दूसरी जो उसके अंदर है, ठीक है, जैसे मान लीजिए यूएसए के अंदर टैक्स जो है वो टेन परसेंट लग रहा है मान लो, और हमारे यहाँ पे थर्टी परसेंट लग रहा है, तो उसको सिंक्रोनाइज करने की कोशिश करें जिससे कि एक ही तरह का सिस्टम दिखे वहां पर, राइट, है ना। And allowing banking services in the rupee outside the country, while in long run the objective could be include the rupee in the IMF, SDR, special drawing rights basket के अंदर डॉलर, युआन, है ना, ये सब चीजें जो होती है, जापान की करेंसी येन, ये सब चीजें होती हैं, तो उसमें रुपी का भी एंटर करवाएं एसडीआर के अंदर, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, ठीक है। तो आईएमएफ के अंदर एक स्पेशल ड्राइंग राइट्स का एसडीआर होता है। एसडीआर का मतलब क्या है? एसडीआर का मतलब स्पेशल ड्राइंग राइट्स कि आप कभी भी इतना पैसा आप लगा सकते हैं कंट्रीज के अंदर, राइट। तो इसके अंदर कुछ हार्ड करेंसी है, जैसे युआन है, ठीक है, जैसे आप देखेंगे येन है, राइट, डॉलर है, राइट, इस तरह की कुछ हार्ड करेंसीज ही इसके अंदर है। तो इसमें एसडीआर के अंदर रुपी भी आ जाए तो हमारे लिए काफी अच्छा होगा इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी, तो उसके लिए भी अपन को एफर्ट करने चाहिए, राइट। इतना समझ में आ रहा है। फिर इसके अंदर ये बोला जाता है path of internationalization is likely to be challenging, challenging होने वाला है, because even though the central bank had allowed banks in the July last year to settle international trade in rupees with 18 countries. देखिए पिछली बार अगर हम देखें कि अगर हम देखें कि लास्ट ईयर जुलाई के अंदर सेंट्रल बैंक ने ऐसा कहा था, जब ये हुआ था ना यूक्रेन और रशिया का वार, तो हम थोड़े एक्टिव हो गए, हमको लगा कि यार अब रुपीस चल जाएगा हमारा, तो हमने क्या करा, अट्ठारह आरबीआई ने अट्ठारह कंट्रीज से बैंक्स को बोला कि तुम अट्ठारह कंट्रीज से क्या कर सकते हो, रुपी के अंदर ही ट्रेड करना अब, है ना। पर वो कंट्री राजी हो वो भी तो दिक्कत है ना, तो हम देखिए, जैसे हम कहें रशिया की बात करें सर, रशिया के अगर हम बात करें तो रशिया जो है ना वो रुपी से ज़्यादा इंटरेस्ट है युआन के अंदर, रुपी से ज़्यादा इंटरेस्ट है दिरहम के अंदर, राइट, यूएई की जो करेंसी है, राइट। तो यहाँ पे देखिए Russia for instance reportedly prefer the yuan और the dirham as a medium of the transaction even though there has been a sharp rise in the oil imports. हमने इतना सारा ऑयल इंपोर्ट उससे करा है, फिर भी वो क्या कह रहा है, फिर भी वो इन करेंसीज के ऊपर क्या है, इन करेंसीज के ऊपर फोकस कर रहा है, है ना। तो अब सामने हम तो कर रहे हैं, पर सामने वालों के अंदर कॉन्फिडेंस तो आना चाहिए। अब रशिया से पूछा कि भाई तुम ऐसा क्यों करते हो, तो रशिया ने ये आंसर दिया कि देखो अब यार because of the lack of import from the India, India से इतने ज़्यादा हम इंपोर्ट कर नहीं रहे हैं, it is not enough to use the rupee, अभी हम रुपीज़ को यूज़ नहीं कर सकते, जब ज़्यादा मात्रा में इंपोर्ट करेंगे ना तब जाकर रुपीज़ को यूज़ करेंगे। तो हमको ये भी देखना है कि इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर हम किस तरह से परफॉर्म करें, ठीक है, हमारा ब्रांड वैल्यू सिस्टम किस तरह से हो, लोग हमारी करेंसीज के अंदर एक तरह से कॉन्फिडेंस दिखाएं, तब जाके ये इंटरनेशनलाइजेशन। हमारे करने से, अकेले करने से कुछ नहीं होगा ना। जब सामने वाला, जैसे मैंने किसी को बोला कि भाई लो दस रुपये, तो उसको इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि ये दस रुपये अगर मैं किसी और को दूंगा तो वो भी ले लेगा। अगर ये कॉन्फिडेंस आ गया वर्ल्ड के अंदर, समझ में आ रहा है, ये कॉन्फिडेंस आ गया वर्ल्ड के अंदर कि मैंने उसको दस रुपये दिए तो वो दस रुपये क्यों लेगा मेरे से, है ना। डॉलर की जगह मैंने रुपए दिए तो वो रुपए क्यों लेगा, क्योंकि उसको इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं ये दस रुपए किसी को दूंगा तो वो भी ले लेगा। ये कॉन्फिडेंस आ जाए मार्केट के अंदर, डॉलर यही तो चल रहा है, डॉलर देखो इंटरनेशनल करेंसी का मतलब यही तो है ना कि मैंने हूँ, मैंने मान लीजिए चाइना को डॉलर दिया तो चाइना ने झट से ले लिया डॉलर, क्यों? क्योंकि चाइना को पता है कि अगर मैं इसको रशिया को दूंगा तो रशिया भी झट से ले लेगा, ठीक है। ऐसा ही कॉन्फिडेंस अगर रुपीस के लिए आ जाए तब जाकर इंटरनेशनल करेंसी ये बनेगी, ठीक है। I hope this is clear to everyone, यहाँ तक सबको क्लियर है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, ब्रेन ईटिंग अमीबा, ठीक है। ब्रेन ईटिंग अमीबिया, अमीबा जो है ना उसका एक केस देखा गया है और ये बहुत ही रेयर केस है, है ना। आज तक भारत के अंदर तो कभी हुआ नहीं। केरला के एक पर्सन के अंदर, ठीक है, टीनेजर सत्रह साल के बच्चे के अंदर एक कीड़ा घुसा नाक के थ्रू, अमीबा, ठीक है, और वो उसके ब्रेन को खा गया। सुना है कभी ऐसा केस कि ब्रेन को खाने वाला अमीबा, समझ में आ रहा है? तो यहां पर आप इसके अंदर यहां पर ये देखिए, तो 15 year old boy in the Kerala has died due to a rare infection caused by the Naegleria fowleri और ब्रेन ईटिंग अमीबा। इसका नाम है नेगलेरिया फॉलरी, ठीक है। तो नेगलेरिया फॉलरी और ब्रेन ईटिंग अमीबिया, अमीबा जो है वो उसके अंदर घुस गया, उसको बहुत सारा फीवर हुआ, उसके वाइटल ऑर्गन धीरे धीरे डैमेज होने लगे। बाद में पता चला कि भाई एक कीड़ा उसके अंदर घुस गया है, नाक के थ्रू कीड़ा घुस गया सर के अंदर और सर को पूरा का पूरा उसका भेजा खा गया है, ठीक है, पूरा का पूरा दिमाग खा गया उसका, right. He used to take a bath in the stream. अब ये कैसे हुआ, क्योंकि वो है ना ऐसे शावर लेकर नहीं नहाता था, वो नदी के अंदर कूद के नहाता था, है ना, स्ट्रीम के अंदर कूद के नहाता था, नदी के अंदर रोज नहाकर बिल्कुल फ्रेश होकर आता था। पर उस नदी के अंदर ये अमीबा था, है ना। और ये नेचुरल environment में रहता है, particularly in the warm water habitat. This is very very important, है ना। इसके ऊपर मैंने अभी प्रीलिम्स का क्वेश्चन बनाया एक, उसको देखिएगा। इसके अंदर वार्म वाटर हैबिटाट के अंदर ये रहता है। तो आप देखिए कि वो बंदा नहाकर आया और नहाकर आया तो उस कंडीशन के अंदर वो वैसे वार्म कंडीशन और ऐसी होगी तो उसके नाक के थ्रू सर के ऊपर क्या चला गया, वो अमीबा चला गया और उसको पूरा का पूरा सर खा गया उसका, राइट। तो यहाँ पे देखिए how it does not survive in the saline condition. Saline condition में ये वायरस, ये अमीबा सर्वाइव नहीं करता है, है ना। This is not virus, this is amoeba, right. Naegleria fowleri, right, brain eating amoeba, right. इसको याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि भाई इसका, इसके ऊपर ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, बताओ ये सैलाइन वाटर के अंदर, सैलाइन कंडीशन के अंदर रह सकता है क्या, क्या ये ओशन के अंदर मिलता है क्या, सी वाटर में मिलता है क्या, नहीं मिलता। सी वाटर के अंदर सैलाइन कंडीशन होता है तो नहीं मिलता है। वार्म हैबिटाट में रहता है कि कोल्ड हैबिटाट में रहता है ये वायरस नेगलेरिया फॉलरी, ठीक है, ऐसा पूछा जा सकता है। It survive on the bacteria found in the sediments in the lakes and the rivers, ठीक है। Bacteria, it survive on the bacteria, जो कि क्या है, बैक्टीरिया के साथ इसका म्यूचुअलिज्म का रिलेशन है ना, तो जो बैक्टीरिया इसके अंदर लेक्स और रिवर्स के अंदर मिलता है, सेडिमेंट्स के अंदर, उसके ऊपर ही सर्वाइव करता है। According to expert, Naegleria fowleri has existed for a long time in the nature, but case of infections are extremely rare. बहुत रेयर है। लास्ट अपन ने देखा था, लास्ट दिसंबर 50 ईयर ओल्ड साउथ कोरिया के अंदर ये पाया गया था, ठीक है। एंड इन मार्च फ्लोरिडा के अंदर यहाँ पर इन्फेक्शन से ऐसे होता, तो बहुत गिने चुने, मतलब ये इंटरनेशनल एक इवेंट हो गया, एक तरह से इंटरनेशनल केस हो गया कि, और उसके भी हो गया, भारत में भी हो, आप कहीं वो कहीं और पढ़ा रहे होंगे न्यूज़पेपर में तो ये बताएंगे भारत के अंदर क्या है, भारत के अंदर ये केस मिला, ये इतना रेयर केस है, है ना। अब बहुत ही बदकिस्मत है कोई, उसको ही ये केस हो सकता है, ठीक है। Warm water temperature particularly during the summer month create a favourable condition for the amoeba's growth. अब ये this is very very important है। वार्म वाटर बार बार मैं आपको बोल रहे हैं वार्म वाटर, अगर कोल्ड वाटर लिखा है तो उसको कैंसिल करना है, भाई कोल्ड वाटर के अंदर नहीं रहता, है ना। अच्छा, and such conditions are not rare in the India, ठीक है, और ये कंडीशन रेयर नहीं है, ये होती रहती है, वार्म वाटर की कंडीशन यहाँ पर रहती है। What is Naegleria fowleri, ठीक है, ये आप देखिए, commonly known as brain eating amoeba is single cell organism. सबसे पहले ये समझिए सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, found in a warm water fresh water environment such as lake, hot spring and even in the poorly maintained swimming pool के अंदर भी ये पाया जा सकता है। तो स्विमिंग करें तो आप उससे पूछ ले स्विमिंग पूल वाले से, कहीं आप स्विमिंग करने जाते हो और कल को तुम्हारा दिमाग खाने वाला कीड़ा तुम्हारे लग जाए तो उससे बढ़िया है उससे पूछ लो भाई क्लोरीन व्लोरीन डालते हो क्या इसमें, है ना। तो प्रॉपर अगर मेंटेनेंस है स्विमिंग पूल का तब तो ये नहीं जनरेट होगा, पर अगर मान लीजिए बहुत खराब पानी है उसके अंदर, it is so small that it can only be seen with a microscope. Only one species of Naegleria fowleri infects people, ठीक है, एक स्पीसी भी चली गई ना तुम्हारे दिमाग के अंदर तो पूरा का पूरा खा जाएगी, right. In very very rare instance Naegleria fowleri has been founding in the swimming pool, splash pads, surf parks और other recreational value venues that are poorly maintained और do not have enough chlorine in them, ठीक है। तो आप, I hope this is clear to everyone. The amoeba enters the body through the nose, नाक के थ्रू जाता है, ब्रेन तक ट्रेवल करता है, leading to a severe and the usually fatal brain infection known as primary amoebic meningoencephalitis. Meningoencephalitis तो प्राइमरी एमेबिक मेनिंगोएन्सेफेलाइटिस किससे होता है, कौन से वायरस से होता, कौन से अमीबा से होता है, ये आपको इसके अंदर याद रखना है, ठीक है, है ना। तो आप यहाँ पे देखा, although amoeba become vulnerable in its maturing और द ट्रोपोजाइट फेस, मतलब जब वो स्टार्टिंग में जब वो ग्रो कर रहा है ना, as a cyst it becomes resistance to its environment. देखिए इस वाले, इस वाले फेस के अंदर है ना, जैसे अपन होते हैं छोटे बच्चे होते हैं तो छोटा बच्चा थोड़ा वल्नरेबल होता है ना, है ना, डिजीज विजीज उसको हो जाता है। वैसे ये जो है ना ट्रोफोजाइट स्पेस के फेस के अंदर तो ये अमीबा जो है वो बड़ा ही वल्नरेबल है, उसको अगर थोड़ा सा भी आप ठंडा पानी दे दोगे तो मर जाएगा वो। बट जब सिस्ट बन जाता है ना, ठीक है, जब वो बड़ा हो गया, सिस्ट बन गया ना, तब वो अपने environment को रेजिस्ट कर सकता है। मतलब आप देखेंगे it grows best at the temperature of the 46 degree Celsius, all the trophozoites are killed by rapidly by refrigeration. अगर मान लो ये पानी ठंडा होता है तो ट्रोपोजाइट्स वाली फेज के अंदर तो ये किल हो जाएगा, बट सिस्ट फेज के अंदर ही सर्वाइव रहेगा, एक्सट्रीम कोल्ड को भी सर्वाइव कर सकता है। जैसे हम बड़े हो जाते हैं तो हम चीजों के अंदर हमारी अंदर इम्यूनिटी एक डेवलप हो जाती है, ठीक है। Sir science and technology news cover हो जाएंगी। हाँ ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी की न्यूज़ है। देखो भाई Indian express पढ़ लोगे ना, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, अगर indian express analysis हम देख लेते हैं, छः महीने तक देख लेते हैं, अगर ये न्यूज़पेपर एनालिसिस चल जाता है छः महीने तक, तो बिलीव मी और नॉट आपका फोर्टी परसेंट से ज़्यादा कोर्स आपका कंप्लीट हो गया। सिर्फ ये एक घंटे का देखने, इतनी नॉलेज एक साथ तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी, तुम भी समझ पा रहे होगे। और इसमें एक्चुअली वो चीज़ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ जो कि आपको लिखनी है एग्जाम के अंदर, जो कि डायरेक्टली एग्जाम में पूछी जाएगी, कहीं इधर उधर की बात ही नहीं है कि भाई महाराष्ट्र के अंदर ये हो गया, अजीत पवार वो हो गए, ये हो गए, बागी हो गए, ये सब चीज़ें न्यूज़ में देखता तक नहीं है इसको कि आपको पढ़ानी है, दिमाग के अंदर आती भी नहीं है कि आपको पढ़ानी है। सिर्फ पिन पॉइंट वही न्यूज़, यही न्यूज़ इतनी सारी होती है जो कि आपके एग्जाम के लिए काम आती है, यही कंप्लीट नहीं हो पाती, तो फालतू की न्यूज़ पढ़ाकर आपका फालतू में टाइम वेस्ट क्यों करूँ। तो मैं हमेशा स्पेसिफिकली इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, जहाँ पर कोर education आपको मिल रही है ना, जहाँ पर ऐसे ये, ये चीज़ हो रही है कि भाई ऐसा हो गया, ये हो गया ना, पाकिस्तान ने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, इसने ये कर दिया, वो सब चीज़ें ये है ना, वो न्यूज़ कैची न्यूज़ है, उस पर व्यूज़ ज़्यादा आ जाएंगे, ठीक है, नो डाउट अबाउट दैट, ठीक है। पर जहाँ पे कोर education होगी ना, वहाँ पे व्यूज़ कम होंगे, ठीक है, आप देखना हमेशा जहाँ पे सबसे अच्छा मतलब यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से। तो अब क्या करें, स्टूडेंट्स का पर्सपेक्टिव ऐसा हो गया कि सर हमको तो वही पढ़ाओ जो हमको क्या है, वही व्यूज़ आते हैं, तो लोग वही चीज़ बना रहे हैं फिर। इसलिए बोल रहे हैं कि यूट्यूब के ऊपर कोई बहुत सारी जगह पर ऐसी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, आप देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट, मैं किसी का क्रिटिसिज्म नहीं कर रहा, पर जिसके अंदर कोई मतलब नहीं है उसका यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से। हम, मैंने यहाँ पर ये डिसाइड करा था indian express analysis के अंदर वही चीज़ पढ़ाऊंगा जो आपके काम की होगी, और आपको लग भी रहा होगा इतने दिन से आप पढ़ रहे हैं, हम वही चीज़ पे फोकस कर रहे हैं और चीज़ें हम पढ़ ही नहीं रहे। समझ में आ रहा है? Warm water temperature particular during the summer months create favourable condition for the amoeba's growth, ठीक है। हाँ, तो क्वेश्चन आपने पूछा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए, हाँ हम सारे इसके अंदर वैरायटी के अंदर कवर कर रहे हैं, तो साइंस एंड टेक के अंदर जितना हो पा रहा है अपन कर तो रहे हैं, राइट। इसके अलावा मेरी एक सीरीज है साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे, प्लीज उसको और देखिएगा, यूट्यूब के किसी चैनल पे पढ़िए, ठीक है। I think let's crack UPSC CSE पे है, science and technology by Devraj Verma, ऐसे निकाल के देख लीजिएगा। उसके अंदर बहुत सारे मैंने वीडियोस बनाए, आई थिंक 27 वीडियोस हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, बहुत ही लूसिड लैंग्वेज के अंदर पढ़ाने की कोशिश करिए, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। <coughs> चलो, I hope this is poorly maintained swimming pools or contaminated water source increase the risk of the exposure. तो I hope this is clear to everyone. इस तरह से आप इसके अंदर देख सकते हैं, ठीक है। It is important to note that the Naegleria fowleri infection does not spread to the one person to one person, ठीक है, अनदर पर्सन। तो ह्यूमन टू ह्यूमन इन्फेक्शन इसका नहीं है, जैसे कोविड के अंदर ह्यूमन टू ह्यूमन इन्फेक्शन था, इसका नहीं है कि एक के बाद दूसरे को फैल जाए इन्फेक्शन, नहीं, जिसके अंदर घुसा कीड़ा उसको ही इन्फेक्शन फैलेगा। तो ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि भाई देखो पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिशन है क्या इसका। The infection is primarily associated with the warm fresh water, especially during the hot summers month when the water temperatures are higher, ठीक है। तो I hope this is clear to everyone, यहाँ तक आप इसके अंदर समझ में आ रहा है, राइट। तो अब ये चीज दे रखी है वंस इन ए ब्रेन, अब उसको रिपीट कर रखा है, ये पीएम कर देता है, primary amoebic meningoencephalitis, it affect the brain by causing the inflammation, destruction of the brain tissues. और सिम्टम्स जो होगा वो ये होगा, इन्फेक्शन होगा, हेडेक होगा, भाई सर को खा जाएगा तो कोई हेडेक तो होगा ही, फीवर होगा, nausea, vomiting, stiff neck, confusion, और वाइटल ऑर्गेनाइजेशन जो होंगे, वाइटल ऑर्गन्स जो हैं आपके वो डैमेज होंगे। किसी तरह से हेलुसिनेशन भी दिखेगा आपको होगा, सीजर्स, कंफ्यूजन, सीजर्स, इस तरह की चीजें होने लगेंगी। As the infection progress the patient can slip into the coma, coma में भी जा सकता है, डेथ भी हो सकती है ultimately. Amoeba's ability to rapidly destroy the brain tissue make it highly lethal infection. इसका, इस अमीबा का ये जो है ना, इस अमीबा का क्या है, ये नेचर है कि जल्दी से पूरे के पूरी ब्रेन सेल्स को डिस्ट्रॉय कर देगा, ब्रेन के पूरी उसको खा जाएगा एक तरह से, राइट, ब्रेन टिश्यूज को खा जाएगा। Prompt medical intervention is crucial but even with treatment survival rate is low. जिसको हो गया ना तो 100 में से 97 लोग तो मरेंगे ही मरेंगे, 97% तक इसके फैटलिटी रेट है। तो भाई यही है कि भाई अपने आसपास की चीजों को करो, बट, बट बहुत ही अगर आप देखेंगे बहुत ही कम इसके अंदर ये है केसेस है, बहुत ही रेयर इसके अंदर, राइट। तो नेक्स्ट इज क्लस्टर म्यूनिशंस, ठीक है। अब ये क्या है, ये अभी है ना रशिया को, रशिया और यूक्रेन वार का वार चल रहा है और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने कुछ एक ऐसा वेपन दिया है जो इस तरह का है। आप यहाँ पर देखें तो आपको समझ में आएगा। जैसे ये एक, एक जो है, जैसे यहाँ पर एक वेपन छोड़ा आपने, ठीक है, एक मिसाइल छोड़ी, तो इस मिसाइल के अंदर से फिर बहुत सारे टुकड़े निकलते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत सारे टुकड़े निकल गए और फिर अलग अलग टारगेट पे जाके गिरते हैं, ठीक है। तो this is known as cluster bomb, ठीक है, इसको क्लस्टर बॉम्ब अपन इसके अंदर कहते हैं, right. I hope this is clear to everyone. तो देखिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अभी डिसाइड करा है कि क्लस्टर बॉम्ब जो है, म्यूनिशंस जो है, वो किसको देंगे, यूक्रेन को देंगे, जिससे कि वो रशिया के वार के अंदर लड़ सके। अब इसको क्यों दे रहे हैं ये हम समझेंगे, और ये कॉन्ट्रोवर्शियल क्यों है ये भी हम इसके अंदर समझेंगे। अब देखो कॉन्ट्रोवर्शियल ये इसलिए है क्योंकि ये जैसे इसके अंदर है, अब ये है ना नीचे गिरा, अब कई कई बार इससे देखा गया है कि ये जो है ना फटा ही नहीं, ये पड़ा है, ठीक है। अब मान लो यहाँ पर ये पड़ा हुआ है, एक बच्चा खेलने आया तब फट गया, तो ये सिविलियन की डेथ भी इससे हो सकती है। यहाँ पर टारगेट जो होता है, टारगेट आप कैसे डिसाइड करोगे, ये मान लो कहीं और जाके गिर रहा है, ये कहीं और जाके, तो इस इतना प्रिसाइज लोकेटेड टारगेट नहीं होता है। और ये कभी कभार ऐसा होता है कि ये फूटता ही नहीं है, ये पड़ा रहता है और कोई सिविलियन आता है तो उसके अंदर दिक्कत हो जाती है। तो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इससे हो सकता है कि भाई सिविलियंस को क्यों मार रहे हो आप, इससे इन अनइंटेंशनली मार रहे हो, पर मार तो रहो ना, इससे मर तो रहे सिविलियंस, क्योंकि प्रिसाइसली टारगेट नहीं कर पा रहा है। और दूसरा ये है कि जाकर फुस हो जा रहा है, फिर बच्चा देखता है बम, जैसे होता है ना कभी कभार अपन दिवाली पे पटाखे चलाते हैं, पटाखा फुस हो जाता है, हम पास जाकर देखते हैं अरे फुस हो गया, फुस हो गया, एकदम से फट जाता है। तो वैसा ये है, right. I hope this is clear. तो यहाँ पर आप देखें, Biden administration is expected to announce on the Friday that it will send thousand of them as a part of new military aid package worth rupees eight hundred million dollars, according to the people familiar with the decisions who were not authorized to discuss it publicly. ठीक है, उन्होंने बताया कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन अब इसको भेजने वाला है, मतलब उसको यूक्रेन को देगा। अब देखो, move will likely trigger outrage from some allies and humanitarian groups. वो बोलेंगे यार ऐसा मत करो यार, ये मत दो, ये वाला मत दो, ये क्लस्टर बॉम्ब्स होते हैं, दैट इज नॉट राइट, है ना। क्योंकि मैंने आपको बताया कि भाई क्लस्टर बॉम्ब जैसे ये एक के बाद इतने सारे हो जाते हैं, ठीक है, और इधर उधर गिरते हैं, कभी सिविलियन के ऊपर गिर जाए, ये दिक्कत है। प्लस दूसरा ये है, ये क्या है, एक तरह से पुश हो जाते हैं, पुश हो गए फिर वापस थोड़े दिनों बाद फटते हैं, राइट। ये यहाँ पर आपको इसके अंदर रखना है, ठीक है। तो देखो, proponents argue that the Russia has already been using the controversial weapons in the Ukraine. Russia ने एक ना थर्मोबारिक वेपन यूज करा था, है ना, that is very very controversial. वो क्या है, थर्मोबारिक मतलब टेम्परेचर और प्रेशर क्रिएट करता है वो थर्मोबार, ठीक है, और इतना करता है कि उसकी गर्मी से लोग पिघल कर मर जाते हैं, ठीक है। ऐसा वेपन यूज करा था, ऐसा बोला जाता है कि भाई इसने इस तरह का वेपन यूज करा, ठीक है। और उससे क्या होता है, एक बहुत, अब इन वेपन्स का क्या होता है कि एक ऐसे देखें, जैसे मान ला आपने एक मिसाइल डाली, वो जाकर गिरी, अब आप एक मिसाइल जा रहे हैं उसके अंदर से दस मिसाइलें निकल रही है और दस जगह गिर रही है, तो ज्यादा एरिया कवर करता है, ज्यादा डिस्ट्रक्शन करता है, है ना। तो देखिए, Russia has already been using the controversial weapon in the Ukraine and that the munitions the US will provide will have reduced dude rate. Dude rate. ये डूड रेट मतलब समझ में आ रहा है, व्हाट इज डूड रेट अगर आपसे कुछ पूछ ले तो डूड रेट मतलब यही है, meaning there will be far fewer unexploded rounds जो होंगे वो अनइंटेंडेड सिविलियन डेथ्स कर सकते हैं। मतलब डूड रेट मतलब समझ रहे हैं, डूड का मतलब क्या है, डूड रेट का मतलब ये है कि भाई वो जाकर गिर गया और फटा नहीं। अब थोड़े दिनों बाद, दस दिन बाद यहाँ से एक आदमी जा रहा है सिविलियन, कि यार दूध लेकर आ जाता हूँ पड़ोस की दुकान से, और ये फट गया तो ये तो मर जाएगा। तो डूड रेट का मतलब unexploded rounds that can result in the unintended civilian deaths. Clear है। अब देखिए, तो is a bomb that opens in the air and releases small bomblets across a wide area, ठीक है, वाइड एरिया के अंदर अक्रॉस वाइड एरिया यहाँ पर बॉम्बलेट्स इसके अंदर हो जाएगा, ठीक है। Bomblets also design to take out tanks. अब ये बॉम्बलेट्स जो निकले हैं ना, ये चीज ये ना, ये टैंक्स को भी खत्म कर सकते हैं, इतना इनके अंदर पोटेंशियल होता है, ठीक है।
In previous conflict, cluster uh, munitions have a high dude rate, which means that thousands of the small unexploded bomblets remained behind and killed and maimed peoples decade later. दस दस साल बाद फट रहे हैं भाई ये, आप समझ कर देखो। अच्छा, यूएसए ने भी कहा था यार ये बहुत खराब चीज है, इसको हम यूज नहीं करेंगे अब, है ना। यूएसए ने इसको लास्ट यूज करा था इराक के अंदर, इराक वार हुआ था जब, है ना, तब उसके अंदर यूज करा था। इसके बाद उसने बोला भाई अब हम यूज नहीं करेंगे इसको, बहुत खराब चीज है, इतने सारे लोगों को मार देता है यार जबरदस्ती ये बम। बट अब ये बॉम्ब, थाउजेंड ऑफ बॉम्ब ये यूक्रेन को दे रहा है। तो हम देखो कि जो यूएसए खुद बम को यूज नहीं कर रहा है वो यूक्रेन को दे रहा है कि भाई तू रशिया पे चला दे इसको, मतलब रशिया के सिविलियंस के ऊपर चला दे। तो इसके लिए ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस यहाँ पर हो सकते हैं और ह्यूमैनिटेरियन वाले जो लोग हैं वो उसको अपोज कर रहे हैं। तो US last use इस cluster munitions in battle in the Iraq in 2003 and decided not to continue using them as the conflict shifted to more urban environments with more dense civilian population. ठीक है, इसलिए उसने उसको मना करा था। Why provide them now? आज क्यों दे रहा है वो? आज इसलिए दे रहा है क्योंकि रशिया की मिलिट्री जो है ना, ठीक है, वो अब उसको है ना बहुत सारे राउंड्स फायर करने पड़ रहे हैं। किसको? सात हजार से आठ हजार राउंड्स फायर करता है वो, है ना, कौन? यूक्रेन। और उसके लिए जो राउंड फायर करने के लिए जो इक्विपमेंट होता है, पूरा सिस्टम बनता है, वो उसके पास कम है। तो वो चाहता है कि एक ही राउंड फायर करे, पर उससे क्या है, बहुत सारे मल्टीपल डायमेंशन में डैमेज हो। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए कि सात हजार से लेकर नौ हजार तक डेली के राउंड उसको करने पड़ते हैं काउंटर ऑफेंसिव फाइटिंग के अंदर, providing that many put substantial pressure on the US and the allied stocks. ठीक है, the cluster bomb is an attractive option, ये एक अट्रैक्टिव ऑप्शन है, and because it would help Ukraine destroy more targets with a few rounds. Come round के अंदर ज्यादा टारगेट इसके अंदर वो रहेंगे। पर देखिए कितना गलत है ये, जो यूज करना कितना गलत है। I hope you are getting this one. Cluster munitions are more effective than the unitary artillery shells. जो आप बंदूक चलाते हो उससे तो अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, एक बार में this is important for Ukraine they are trying to clear heavily fortified Russian position से उनको uh, करना है उनको क्लियर, तो इसके लिए क्या है वो वाइडर एरिया के अंदर जाकर वो चीज करे। तो एक मिसाइल निकल रही है फिर वो जब, ठीक है, आप समझ रहे हैं इसके अंदर, क्योंकि रशिया ने जो कैप्चर कर रखा है एरिया उसको हटाना है, और वो that is very very heavily fortified है ना, किलाबंदी कर रखी है रशिया ने यूक्रेन के अंदर, तो उन सबको हटाना है, इसके लिए इसको यूज करा जा रहा है। ठीक है, चलिए next is China slowing economy, China का घटता हुआ इकोनॉमी। ठीक है, यहाँ पर इसके अंदर इस तरह से बताया गया है कि किस तरह से चाइना की इकोनॉमी स्लो हो रही है। ठीक है, and that is good thing for us, ऐसा तो नहीं कहूँगा, बट चाइना की इकोनॉमी स्लो हो रही है। ग्लोबल के लिए अगर हम देखें तो ये एक तरह से संकट की घड़ी आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर पूरा पूरा डेटा दे रखा है, वो सब मैं आपको पढ़ा दूंगा, है ना। तो देखो अभी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की जो ट्रेजरर है, मतलब ऐसा समझो कि फाइनेंस मिनिस्टर हो, उनके अंदर सेक्रेटरी होते हैं, है ना, सेक्रेटरी होते हैं। तो सेक्रेटरी जो है इनकी जेनेट येलन, उन्होंने कहा है कि है ना हमको चाइना से बहुत दिक्कत है। क्या दिक्कत है? चाइना हमारी कंपनीज जो चाइना के अंदर काम कर रही है ना, यूएसए की कंपनीज, उनको चाइना अनफेयर ट्रीट करता है।
तो देखो ये कह रही है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की जो ट्रेजरी सेक्रेटरी सेक्रेटरी है Janet Yellen criticise China unfair economic practices, और ये बोल रहा है कि हमारे कंपनीज के ऊपर, यूएसए की कंपनीज के ऊपर प्यूनिटिव एक्शंस लेता है that have been taken against the US firms in the recent month, ठीक है, उससे वो थोड़ी परेशान है। However, she said that USA does not want a wholesale separation of our economy. देखिए एक टर्म मैं समझाना चाहता हूं आपको, एक तो डीकपल करना मतलब क्या होता है, डीकपल मतलब क्या होता है और डी रिस्क मतलब क्या होता है, ये थोड़ी इकोनॉमिक का टर्म है, ये मैं आपको समझाऊंगा। डीकपल और एक टर्म है डी रिस्क, ध्यान सुनिएगा इसको, है ना। देखिए मान लो ये कोई कंट्री है यूएसए, ठीक है, और ये है चाइना। डीकपल मतलब क्या है कि यूएस और चाइना के बीच में ट्रेड हो रहा है, है ना, मस्ती से ट्रेड कर रहे हैं आपस में। अब यूएसए ने एक, एक दिन डिसाइड करा कि मैं एब्सोल्युटली कोई भी ट्रेड नहीं करूंगा, मतलब मैं डीकपल हो गया, इससे लेना देना ही नहीं है मेरे को, कोई ट्रेड नहीं करूंगा चाइना के साथ। तो आप बताओ क्या यूएसए कर सकता है ऐसा? नहीं कर सकता। ऐसे करेगा ना यूएसए तो खुद बर्बाद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चाइना से अभी चाइना से इतनी सारी अच्छी सप्लाई चेन चल रही है, इसके अंदर सब कुछ चाइना के थ्रू प्रोवाइड करा जाता है वर्ल्ड के अंदर अगर हम देखें, क्योंकि चाइना के अंदर क्या है, सब कुछ सस्ता बन जाता है। तो सप्लाई चेन अभी ग्लोबल सप्लाई चेन के अंदर चाइना बड़ा पायनर है। अगर वो चीज यहाँ पर नहीं देगा तो यूएसए के अंदर बहुत महंगाई हो जाएगी, यूएसए वैसे बर्बाद हो जाएगा। तो यूएसए अपने आप को डीकपल नहीं कर सकता, मतलब बिल्कुल सेपरेट कर ले ऐसा नहीं करना। और ये बोल भी नहीं है कि हमको डी सेपरेट, बिल्कुल डीकपल तो नहीं करना, हमको सेपरेट तो नहीं करना है। हाँ, हम डी रिस्क जरूर करना चाहते हैं अपने आप को। डी रिस्क का मतलब समझना है कि हम ऐसा है कि भाई चाइना से खरीद रहे हैं, चाइना से खरीदते तो रहेंगे, पर पैरेलली हम कोई दूसरे अल्टरनेटिव्स भी बनाएंगे अपने, ठीक है, अल्टरनेटिव्स भी बनाएंगे, या तो खुद उस चीज को डेवलप कर लेंगे या फिर अल्टरनेटिव्स बनाएंगे। जैसे अब आप देखें क्रिटिकल मिनरल्स हैं, क्रिटिकल मिनरल्स चाइना से लेने ही पड़ेंगे तुमको। क्यों? क्योंकि चाइना के पास मोर देन 40% क्रिटिकल मिनरल्स जो हैं वर्ल्ड की चाइना के पास है। पर हम अभी तो ले रहे हैं चाइना से, ठीक है, बट हम अपने हिसाब से और भी चीजें बना रहे हैं। जैसे भारत ने एमएसपी ज्वाइन कर लिया है, मिनरल सिक्योरिटी जो है प्रोग्राम है, राइट, यूएसए का, वो ज्वाइन कर लिया है। भारत ने भी अपने क्रिटिकल मिनरल्स को आइडेंटिफाई कर लिया, मतलब पैरेलली कर रहे हैं हम, अपने आप को डी रिस्क कर रहे हैं कि कल को भाई ये देने से मना कर दिया तो फिर हम क्या करेंगे। तो डीकपल ना करके डी रिस्क करना अपने आप को। I hope you are getting this words, है ना। तो यहाँ पे भी ये जेनेट येलन यही कह रही है, देखिए कि however she said that USA does not want a wholesale separation of our economies, ठीक है, and we want to diversify not decouple. हम डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, डीकपल नहीं करना चाहते हैं, है ना। जी सेवन कंट्रीज ने भी यही कहा था कि डी रिस्क करना है without decoupling from the China, ठीक है, इस तरह से इन्होंने कहा था। अब देखो चाइना ने अब क्या हुआ, देखो अब कैसे फाइट हो रही है दोनों में, है ना, जैसे होता ना कैट फाइट कैसे कर रही है। चाइना ने एक लॉ बनाया, ठीक है, beginning of this month provides legal framework, legal framework बनाया for policy maker in Beijing to respond export ban impose by the USA, कि किस तरह से यूएसए जब हमारे ऊपर एक्सपोर्ट बैन कर देता है तो उसको किस तरह से टैकल करना है।
इस तरह का कानून बना लिया कि हम भी फिर उसके अंदर रिटेलिएशन कैसे कर सकते हैं। In October 2022, the Biden administration announced steps to block the access of the Chinese company to advanced microchip and related equipment built in the USA. जो भी यूएसए के अंदर ये एडवांस माइक्रोचिप्स और चाइनीज कंपनी बनानी उन सबको ब्लॉक करने का इन्होंने आदेश दे दिया, है ना, इसके रिटेलिएशन में। अब ये क्या कर रहा है, earlier this week as its own law took effects, Beijing hit back by the banning exports of the gallium and, uh, germanium. ठीक है, इसको क्या है, इसको बैन कर दिया, ये क्रिटिकल मिनरल्स है, है ना, two minerals that are critical to the global chip making industry. बोले लो तुम हमारी इंडस्ट्री को नहीं आने दोगे, हम तुमको रॉ मटेरियल ही नहीं देंगे। तो ऐसी लड़ाई चल रही है। तो this is not good for the globalization. आप देखेंगे इकोनॉमिक ग्लोबलाइजेशन के लिए गुड नहीं है, this is not good for the economic globalization. I hope this is clear to everyone. यहाँ तक सबको क्लियर है? बताएं बच्चों, anybody has any doubt please let me know and please share this video widely, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बच्चों, जिससे कि हम इस चीज़ को कंटिन्यू कर सकें, राइट। चलिए आगे हम देखें, the escalation of the trade hostilities coincide with the increasing signs of the trouble in the Chinese economy. अब देखो ट्रेड हॉस्टिलिटी क्यों हो रही है, इतनी ज़्यादा ट्रेड हॉस्टिलिटी बढ़ रही है, यूएसए कुछ करता है वो उसको रिटेलिएशन कर देता है। अब आप देखेंगे तो चाइना की अगर इकोनॉमी को ऊपर से देखेंगे तो ऐसा लगेगा यार चाइना ग्रो कर रहा है बहुत अच्छा था, पर अंदर जाके माइक्रो मैनेज, अ, एग्जामिनेशन करेंगे तो कुछ और चीज़ देखते हैं। जैसे यूथ एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट देखते हैं अर्बन एरियाज के अंदर, तो ये बहुत ज़्यादा है, 21% है। मतलब अगर अर्बन एरिया के अंदर 100 यूथ रह रहे हैं तो उसमें से 21 लोग जो है वो अनएम्प्लॉयड है, है ना, वर्किंग एज वाले, ऐसे नहीं बच्चे नहीं ले रहे यहाँ पे, वर्किंग एज वाले ले रहे। तो आप देखिए 16 से 24 साल के जो लोग हैं उनमें से अगर हम देखें तो आप देखें 21%, ये 3 से 4 टाइम्स ओवरऑल अनएम्प्लॉयमेंट रेट, अगर हम एवरेज देखें तो 3 से 4 गुना भी ज़्यादा है। तो आप सोच कर देखो 5 में से एक आदमी अनएम्प्लॉयड है चाइना के अंदर अर्बन एरियाज में, है ना। फिर दूसरा देखिए growth and industrial output. At the beginning of the years there was a hope कि चाइना जो होगा वो ग्रोथ के मोमेंटम को स्टार्टअप कर देगा, but the momentum seems to have flattered in the May. मई के अंदर बिल्कुल उसका मोमेंटम जो है वो नीचे चला गया, राइट। तो इंडस्ट्रियल ग्रोथ भी इतना अच्छा से नहीं हो रहा है, right. Growth rate of investment in the fixed asset, fixed asset जो होता है, जैसे फिक्स्ड एसेट का मतलब क्या होता है, जैसे प्लांट्स बना लिए, ठीक है, प्लांट्स बनाने का मतलब क्या है, जैसे आयरन एंड स्टील का प्लांट बना दिया तो इसके अंदर मशीन्स वशीन्स लगाई, है ना, कैपिटल इन्वेस्टमेंट करा, that is known as fixed asset, ये फिक्स्ड एसेट हो गया। समझ में आ गया कि आपने इंडस्ट्री सेटअप कर ली, ठीक है, उसके अंदर बहुत सारी मशीन्स लगा दी, ये फिक्स्ड एसेट हो गया। तो आप यहाँ पर देखेंगे more investment in the fixed asset suggest that the companies are hopeful for the future growth. अब एक कंपनी है, वो अपनी कंपनी, कंपनी है, अपने, अ, कंपनी के अंदर वो क्या करेगी, एक मतलब एक मान लो एक सीईओ है, वो अपनी कंपनी के अंदर एक मशीन क्यों लगाएगा, बताओ, जब उसको ये होप होगी कि भाई इस मशीन से जो प्रोडक्शन होगा वो आगे जाके बिकेगा, उसको ज्यादा होपफुल है तभी लगाएगा, तभी जाकर उस मशीन को क्या बोलेंगे, फिक्स्ड एसेट बोलेंगे। तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट तभी करा जाता है जब आपको होप हो, भाई अभी मैं तीन चार लैपटॉप और क्यों खरीद लूं, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा जो इंस्टीट्यूट है वो ग्रो करेगा, इसलिए मेरे को लैपटॉप की रिक्वायरमेंट है, वो मेरे फिक्स्ड एसेट हो गए। समझ में आ रहा है? बट यहाँ पर अगर हम देखें कि growth rate of investment in the fixed asset जो है, more investment in the fixed asset suggest that the companies are hopeful for the future growth. A flattering growth rate here suggest that the weak underlying demand, की डिमांड बहुत कम है। At four percent the May growth rate here was the lowest in the year. पूरे साल के अंदर सबसे कम मई के अंदर यहाँ पर देखी गई फोर परसेंट इसके अंदर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं फिक्स्ड एसेट के अंदर भी ग्रोथ रेट इसके अंदर कम है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा है। अगर आप देखेंगे तो फिक्स्ड एसेट के अंदर ग्रोथ रेट कम है, मतलब कंपनीज आर नॉट होपफुल कि आगे जाके कुछ होने वाला है, उसके लिए भी नहीं है, तो मशीन मशीन वो खरीद नहीं रही है, राइट। ठीक है, तो I hope this is clear. फिर इसके बाद हम देखें growth rate retail sale by the consumer, ठीक है, of retail sales by the consumers. Consumers कैसे खरीद रहे हैं? तो as world falters, the Chinese policy makers have been trying to transform their economy into one that runs more and more on the domestic consumers. की ज्यादा से देखो, भारत और चाइना के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है ना, दैट इज डिमांड। भाई हमें किसी और की जरूरत ही नहीं है, हम खुद ही एक सौ चालीस करोड़ लोग हैं, हमारी अगर डिमांड का हम प्रोडक्शन कर दे तो हमारे मजे मजे हो जाए, ठीक है। यूरोपियन कंट्रीज के अंदर क्या है, बहुत कम चंक ऑफ पॉपुलेशन है, कई कई देशों के अंदर तो लाख लाख लोग हैं, तो एक लाख प्रोडक्ट कर दें यूज तो उनको दूसरी कंट्रीज चाहिए। हमको अगर हमारा देखिए demand is very very important, हमारा अगर डोमेस्टिक डिमांड बना रहे हैं ना, लोग बाग खरीदते रहे कि भैया मैंने खरीद लिए, दो तीन लैपटॉप खरीद लिए, ठीक है, दो तीन मोबाइल खरीद लिए, ऐसा अगर मैं करने लग जाऊं, सारे लोग ऐसे करने लग जाए, तो हमारा फिर हमको किसी की जरूरत नहीं है भैया, तो आराम से अपने घर रहो। पर हमारा जब डोमेस्टिक डिमांड डिक्रीज हो जाता है, यार मैं सोच रहा हूँ कि यार बाइक खरीद के क्या करेंगे, पैदल ही चल लेते हैं, ठीक है यार एक मोबाइल तो है, दूसरा खरीद के क्या करेंगे यार, क्यों? क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं है। अभी अगर मेरे पास दो लाख रुपए आ जाए तो मैं हो सकता है वो सब चीजें खरीद लूं जो कि मेरे को खरीदनी है, जिसके अंदर मैं विलिंग हूं कि यार काश मेरे पास पैसा होता तो मैं ये खरीदता। तो लोगों के पास अगर पैसा आएगा, अब ये समझिएगा ध्यान से, लोगों के पास अगर पैसा आएगा तो डोमेस्टिक डिमांड बढ़ेगी, डोमेस्टिक डिमांड बढ़ेगी, उससे क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, मैन्युफैक्चरिंग वाला तीन इंडस्ट्री और खोल लेंगे, ठीक है। पर यहां पर क्या हो रहा है कि अभी डोमेस्टिक डिमांड भी यहां पर कम हो रही है। अगर आप देखें चाइना के अंदर डोमेस्टिक कंज्यूमर्स जो है ना वो भी डिक्रीज हो, that data here suggest that the consumer growth rate faltered in May, मई के अंदर वो भी कम हो गई। Growth rate of exports, export growth has been traditional engine of the growth in the China, but the data reveal exports have been contracted on the several occasions. तो ये भी सस्टेनेबल ग्रोथ के अंदर नहीं है। तो चाइना का ग्रोथ जो होता है वो कम होता जा रहा है। अगर हम देखें growth rate of import, most growing economy with robust domestic demand tend to imports more, ठीक है, जिसकी अंदर डिमांड ज्यादा होती है ना वो डिमांड के लिए ज़्यादा होते हैं तो वो बाहर से खरीदने लगे। जैसे हमारा मान लीजिए, हम मान लो व्हीकल्स खरीद, व्हीकल्स हैं, ठीक है, अब व्हीकल्स के हमारे यहाँ पे जर्मन मॉडल की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है कि जर्मन मॉडल अच्छा है, तो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं उसको, ठीक है, बाहर से लेकर आते हैं जर्मन मॉडल, जर्मन कंपनीज हमारे यहाँ पर आके बनाती है, राइट। तो इम्पोर्ट अगर ज़्यादा होता है तो उसका मतलब क्या है, डोमेस्टिक डिमांड अच्छी है, है ना, कि लोग डिमांड कर रहे हैं, पर इंपोर्ट यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, ये भी आप इसके अंदर देखिए। एक होता है पीएमआई, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें जाके हम स्वयं जाकर मैनेजर से पूछते हैं कि भाई मैनेजर तू क्या सोचता है कि तेरे तेरा ग्रोथ कैसा हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है कि नेगेटिव हो रहा है, कितने लोग एम्प्लॉयड थे तेरे पहले, ठीक है, तेरे कितने सामान बिकेंगे, कितना इन्वेंट्री है, उससे पूछते हैं सब कुछ, उसके बेसिस पे वो आंसर देता है। तो एक पॉजिटिव हो सकता है या न्यूट्रल हो सकता है या नेगेटिव हो सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो नेगेटिव के अंदर आ रहा है दो कंसेक्यूटिव मंथ से तो चाइना के अंदर, तो चाइना की जो है वो इकोनॉमी जो है वो ग्रो नहीं कर रही है। अच्छा, एक ये है ना, एक ये था चेंजिंग बैटलफील्ड, है ना, इसको मैंने पूरा पढ़ा, पूरा मैं बना भी लिया, मेरे को लगा स्टार्टिंग अच्छा होगा, पर इतना ज़्यादा अच्छा ये है नहीं। ये एडिटोरियल आप रहने देना, है ना, ये एडिटोरियल आप रहने देना, और जो मैंने पढ़ा है उसको बार बार रिवाइज करो। That's all for today's class. और आज का जो क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके कोई मेरे को आंसर बताएगा क्या? अभी तो पढ़ लिया है ना तुमने, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, चलो अभी करो और मेरे को आंसर बताओ। कल पे क्यों छोड़े अपन जब आज है हमारे पास। तो जल्दी से चैट सेक्शन में आंसर लिख दो, देखते हैं सबसे पहले कौन लिखता है आंसर। जल्दी से चैट सेक्शन में आंसर लिख दो। और सबको क्या मिल रहा है, सबको पीडीएफ मिल रही है ना? जल्दी से लिख दें सब। नीलू ने लिखा है ओनली टू, मतलब बी ऑप्शन। सूरज ने लिखा है बी ऑप्शन, भूमिका ने B, Akash Singh all three is correct, Tanima Das B. सबसे पहले नीलू सरोज ने लिखा है। और बताएं सभी बच्चे देखें एक बार आंसर प्लीज, आराम से पढ़ें। अरे फिफ्थ जुलाई की पीडीएफ अभी नहीं दी है क्या? मैंने उसको उनको एक्चुअली आपने जितनी बार बोला है तनीमा, उससे ज़्यादा बार मैंने उनको बोल दिया है देने के लिए। ठीक है, मैं एक बार ढूंढ कर खुद ही सेंड कर देता हूँ उसको, है ना। ठीक है, तो कैसा लगा आज का आपको वीडियो, प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। आप मेरी हेल्प भी करें, इसको शेयर करें वाइडली। ये हेल्प मेरे से ज़्यादा आपकी है, क्योंकि ये कंटिन्यू नहीं हो पाएगा नहीं तो। आप देख रहे हैं कितना एनरिच्ड कंटेंट हम यहाँ पे ला रहे हैं, कितना माइंड का लेवल आपका कितना ज़्यादा एक्टिव हो जाता है सुबह ही। ठीक है, आपको सोचने पे भी मजबूर करता हूँ मैं पढ़ाते पढ़ाते, इस तरह से पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। आपकी जिम्मेदारी है, आपकी मोरल ड्यूटी है, आपका एक कर्मा है कि आप इसको शेयर करें। ठीक है, क्योंकि सच सीरियसली बोल रहा हूँ कि इसके ऊपर तलवार लटकी हुई है, अगर यहाँ पर ज़्यादा बच्चे नहीं आएंगे देखने तो फिर ये बंद हो जाएगा, राइट।
मैं बिल्कुल फ्रेंकली बोल रहा हूँ, मतलब मेरा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि तुमको ऐसा बोलूँ कि ऐसा ये सब चीज़ें, ये बंद हो जाएगा इस महीने महीने और देखेंगे लोग, अगर इसमें ऐसे ही व्यूज़ रहेंगे तो बंद हो जाएगा, राइट। आपको पता है कितना कंटेंटफुल अपन इसके अंदर पढ़ा रहे हैं। प्लीज़ शेयर दिस वाइडली, कम से कम तीन या चार दोस्तों को आप इसको बोलें, इसको देखें, इसमें कितना अच्छा कंटेंट आपका दे रखा है, है ना। और यूपीएससी का जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है ना, उसको देखते हुए ही, उसके अंदर चेंजिंग पैटर्न है तो उसके अंदर देखते हुए कि बस सर ऐसा कोई सिस्टम होना चाहिए जिसके अंदर यूपीएससी का ही पढ़ाया जाए और बहुत कंटेंटफुल पढ़ाया जाए, चाहे से कम पढ़ाया जाए पर बहुत अच्छे से पढ़ाया जाए, जिससे कि बच्चा ऐसे कि एक जैसे होता है ना रफ्तार, ठीक है, रफ्तार से न्यूज़ पढ़ा दी, एक दिन के अंदर आपको पंद्रह न्यूज़ पढ़ा दी, आप सोच के देखो आज फोर्टी मिनट्स के अंदर पंद्रह न्यूज़ पढ़ाने में आपको क्या समझ में आएगा, जितनी मिनट्स नहीं होती उतनी न्यूज़ पढ़ा देते हैं आपको, तो क्या समझ में आएगा और क्या क्वालिटी रही होगी उसकी। तो हम इसमें सात, छः से सात टॉपिक लेते हैं और उसको डिटेल के अंदर पढ़ते हैं, अच्छे से इसके अंदर एनालिसिस करते हैं, जो रह जाएंगे कहीं ना कहीं वापस आ जाएंगे, don't worry about that, right. So that's all for today's class.